आदिदेव नमस्तुभ्यं प्रसीद मम भास्कर दिवाकर नमस्तुभ्यं प्रभाकर नमोस्तुते। एकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। देव्यै ब्रह्माण्यै विद्महे महाशक्तै च धीमहि तन्नो देवी प्रचोदयात्। महालक्ष्मै च विद्महे विष्णुपत्न्यै च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। भास्कराय विद्महे महद्युतिकराय धीमहि तन्नो आदित्यः प्रचोदयात्। आप सभी का स्वागत है। मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को?
अच्छे से आ रही है गुरुजी।
आज मैं जिस विषय के बारे में बोलने जा रहा हूं वह एक दृष्टि से संवेदनशील भी है। दूसरा, जिस विभूति के विषय में बोलने जा रहा हूं उनके समक्ष शायद मैं तृण भी नहीं हूं। हम आज जो अपने आप को सनातनी कहते हैं या हिंदू कहते हैं या वैदिक संस्कृति के <clears throat> की संतानें मानते हैं, आज हम उस व्यक्तित्व के बारे में बात करेंगे जिनके कारण आज हम ऐसे बचे पड़े हैं। सनातन संस्कृति लाखों वर्षों पुरानी है, लेकिन वैज्ञानिक दृष्टि से शायद दस हजार या पंद्रह हजार वर्ष पुरानी है। अलग-अलग विचार हैं, अलग-अलग मान्यताएं हैं और उन सबके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है कि जो संस्कृतियां पिछले एक डेढ़ हजार वर्षों में विश्व में अस्तित्व में आई हैं या दो हजार वर्ष में, जो संस्कृतियां पिछले लगभग दो हजार वर्षों में, अब दो हजार बाईस चल रहा है तो ये मान सकते हैं कि इक्कीस सौ वर्ष से जो संस्कृतियां अस्तित्व में आई हैं वो यदि वैदिक संस्कृति को मान लेंगे कि ये दस हजार वर्ष पुरानी है या पंद्रह हजार वर्ष पुरानी है, तो उनके मूल होने का, उनके प्राचीनतम होने का या उनकी विचारधारा में कुछ भी मौलिक होने पर प्रश्न उठ जाता है।
इसलिए वो इस चीज को आसानी से स्वीकार नहीं करते। ये एक बहुत बड़ा कारण है जिस वजह से हमारी संस्कृति को भी बहुत मजबूरी में महाभारत हुआ तो पांच हजार वर्ष पूर्व हुआ तो रामायण दस हजार वर्ष पुरानी हुई, जबकि काल गणना के हिसाब से एक यूट्यूब पे भी एक ग्रुप है, <clears throat> वो ऐसे ही जिज्ञासु और खोज करने वाले लोगों का ग्रुप है। उन्होंने ऋग्वेद के जो रेफरेंस हैं सत्रह हजार वर्ष तक के इतिहास के प्रमाण जुटा लिए हैं, सत्रह हजार वर्ष के आज के समय में जुटा लिए हैं। तो इसलिए ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए एक चैलेंज है कि हम अपनी संस्कृति को कैसे बचा पाए पाए और बचा पाए हैं। आ, हमारे इतिहास में भी जब हमको पढ़ाया जाता है तो वैदिक इतिहास को एक पन्ने में, मध्यकालीन को दो पन्नों में, और उसके बाद सब मुगलों का इतिहास होता है जो पढ़ाया जाता है। इतिहास पढ़ाना ठीक है, लेकिन इतिहास शब्द ही इतिहास है, जैसा हुआ है वैसा, पर हमें जैसा हुआ है वैसा तो पढ़ाया भी नहीं जाता। इसलिए जो हम सनातनी हैं या जो वैदिक हैं या जो हिंदू हैं अपने आप को कहते, वो एक बहुत बड़े कंफ्यूजन में जी रहे हैं कि हम हैं क्या। और इसलिए यदि आप कोई प्रामाणिक तथ्य उनके सामने प्रस्तुत करेंगे आज के हिंदू के सामने, तो सबसे पहले वो आपका ही उपहास करेगा। ऐसा कैसे हो सकता है, बुद्धि नहीं लगाता है। पर इसी के साथ हमें जीना भी पड़ता है और उसे समझने का प्रयास करना पड़ेगा। तो मैं आज के विषय पर आता हूं। आज हम बात करेंगे कुमारिल भट्ट की। कुमारिल भट्ट नाम हमने बहुत कम सुना है, अधिकतम ने सुना ही नहीं होगा कि कुमारिल भट्ट हैं क्या, और यदि सुना भी है तो उसको एक नकारात्मक रेफरेंस में सुना होगा, जो कि आप जब मैं ये बताऊंगा तो उससे आप समझ पाएंगे। दरअसल क्या है कि सनातन एक काल चक्र होता है, साइक्लिकल वेरिएशन होती है, उसमें चीजों का उतार चढ़ाव होता है। हमारे दादा परदादा ने हम एक <coughs> मकान बनवाया, काल कालांतर से वह क्षीण जीर्ण क्षीण होना शुरू हो जाता है। यदि उसकी मेंटेनेंस, उसका रख रखाव सही तरीके से हो रहा होता है तो तो <coughs> क्षमा कीजिएगा, जो रख रखाव ठीक तरीके से अगर हो रहा है तब तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कोई ऐसी पीढ़ी आ गई जो रख रखाव ठीक से न करे तो होगा क्या, मकान ढहना शुरू हो जाता है धीरे धीरे।
कोई जमींदार परिवार है, कोई जमींदार परिवार है, कृषक परिवार है, उनके बाप दादा परदादा सौ एकड़ ज़मीन, दो सौ एकड़ या पाँच सौ एकड़ ज़मीन लेके रहते थे। और वो काल कालांतर में उनकी संतान का जो बौद्धिक स्तर है वो गिरता गया और वो ऐसे व्यसनों में पड़े कि आज उनके पास दस एकड़ ज़मीन भी नहीं बची है। ये इस प्रकार की जो काल के साथ क्षीणता आती है, ये स्वाभाविक है। बहुत कम लोग हैं जो उस अपनी जो धरोहर है उसको सहेज पाए। तो हमारी संस्कृति के साथ भी यही हुआ। वैदिक संस्कृति में काल के साथ चीज़ें बदलती गई बदलती गई। तो लगभग आठवीं सदी तक फिर भी सब कुछ ठीक सा था। एक अंग्रेज़ी में शब्द है कॉम्प्लासेंसी। हम जब सब कुछ करते रहते हैं और सब कुछ ठीक हो रहा होता है ना तो हम उस चीज़ के प्रति ना थोड़ा सा उदासीन हो जाते हैं कि हाँ ये सब ठीक चल रहा है और वहीं पे हम गलती कर देते हैं। तो आठवीं सदी के बाद ऐसा कुछ होना शुरू हुआ और फिर विदेशी आक्रांता आने शुरू हुए। <clears throat> और वो तो थोड़े से बाद के कालखंड में, लेकिन विदेशी आक्रांता वैसे आए हैं। मतलब हमारी जो उस समय के भारत की जो सीमाएँ हैं, जो कि हिंदू कुश तक थी, आज के ईरान इराक के आगे तक थी, वहाँ पर तो आक्रांता आते थे, पर फिर भी जो भारत में जो सांस्कृतिक विचारधारा थी, वो जीवन शैली थी, वो चल रही थी। उसके बाद क्या आया कि बौद्ध धर्म का प्रादुर्भाव हुआ। अब हमें समझना होगा कि बौद्ध धर्म का प्रादुर्भाव हुआ किन कारणों से। बौद्ध धर्म किसने आरंभ किया? महात्मा बुद्ध ने। महात्मा बुद्ध के जो सोच का कारण था वह क्या था? उन वो जब अपने घर से बाहर निकले, उनको आरंभ में ही तीन चार चीज़ें नकारात्मक देखने को मिली, कहीं मृत्यु देखने को मिली तो कहीं किसी का दुख देखने को मिला, और उन एक बालक मन था, उस पे ये प्रभाव पड़ा कि यहाँ दुनिया में तो सब दुख ही दुख है, दूसरों को पीड़ा दी जा रही है। तो उन्होंने जो विचार पकड़ा कि जो सुख का मार्ग है वह अहिंसा है। तो महात्मा बुद्ध ने अहिंसा को मूल मानकर अपनी विचारधारा को आगे बढ़ाया। उसमें कोई बुराई नहीं है, अहिंसा अपने आप में बिल्कुल भी बुरी नहीं है।
अहिंसा अपने आप में बुरी नहीं है, यह एक उत्तम विचार है। और उसके लिए मैं थोड़ा सा आपको महाभारत का रेफरेंस देता हूँ कि महाभारत में क्या हुआ था। महाभारत में जब पांडवों की भूमि को वापस नहीं किया गया, उनके राज्य को वापस नहीं किया गया, तो भगवान श्री कृष्ण सबसे पहले उनसे बिना बात किए ही कौरवों के पास गए और उनसे कहा कि आप उनका राज्य दे दीजिए। उन्होंने कहा नहीं देंगे। तो बोले केवल पाँच गाँव ही दे दीजिए, मैं पांडवों को मना लूँगा, आप केवल पाँच गाँव दे दीजिए, पूरा विश्व आपका है, केवल पाँच गाँव तो दे दीजिए। उन्होंने कहा नहीं। और उसका परिणाम क्या हुआ? महाभारत का युद्ध हुआ, करोड़ों लोग मारे गए। जब करोड़ों लोग मारे गए उसके बाद भगवान श्री कृष्ण को गांधा, गांधारी कहती हैं कि कृष्ण तुम चाहते तो युद्ध नहीं होता। तो भगवान कृष्ण फिर हाथ जोड़ के खड़े हो गए कि माता मैं तो पहले से ही नहीं चाहता था कि युद्ध ना हो, मैं तो केवल पाँच गाँव मांग रहा था, वो भी आप ही के पुत्र हैं, पांडव भी तो आपके ही हैं, और उन्हें तो राजा चुना गया था, उसके बावजूद भी मैं इस बात को उनको मनवाने को तैयार था कि वो युद्ध ना करें और पाँच गाँव लेकर वो हँसी खुशी जी लेते, आपने उनको वो भी नहीं दिया, तो उसके लिए मैं दोषी कैसे हूँ माँ? को माँ बोला। तो बात वही है कि अहिंसा अगर रहती, अहिंसा के विचार तक ना पहुँच, जो हिंसा के विचार तक ना पहुँच पाते तो महाभारत नहीं होती। लेकिन क्या होता है कि जब समाज में ऐसी स्थिति आ जाती है तब हिंसा का भी सहारा लेना पड़ता है, क्योंकि बात मात्र पांडवों के राज्य की नहीं थी, किसी के पत्नी के अपमान की भी थी, और उसके बाद बातें बढ़ती गई। खैर वो महाभारत है। कहने का अर्थ यह है कि अहिंसा बहुत सुंदर विचार है, किंतु खैर, और उसके चलते महात्मा बुद्ध ने उसको खूब आगे बढ़ाया। आगे बढ़ाया तो क्या हुआ कि उस समय सम्राट अशोक थे। सम्राट अशोक भी हम जानते हैं कि बहुत युद्ध लड़े, अपने भाइयों से ही युद्ध लड़े अपना साम्राज्य का विस्तार करने के लिए, उनको मार दिया। अब इतने सारे युद्ध होने के बाद उन्हें भी पीड़ा हुई, इतना सारा रक्तपात देखा, इतने लोगों को मारा उन्होंने, तो उनके मन में पीड़ा और करुणा ने जन्म लिया कि नहीं, इसका कोई लाभ नहीं है।
और उस समय बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार अच्छा हो रहा था, तो उन्होंने, सीधी सी बात है, ये अहिंसा के गुरु हैं, उन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया, कोई बुराई नहीं। अब क्योंकि राजा ने अपना लिया तो उनके अनुयायियों ने, उनके मंत्रियों ने, फिर समाज ने। अब जब ये वो धर्म अपना लिया तो स्वाभाविक है कि एक विचार चलता है, भाई राजा का ऐसा धर्म है तो इस धर्म का ही प्रचार प्रसार करो, जो वैदिक धर्म या वैदिक विचारधारा है वह बुरी है। अब ये बुद्ध का विचार नहीं था, महात्मा बुद्ध ने कभी नहीं कहा कि वैदिक संस्कृति बुरी है। उन्होंने अपने जीवन में जो अनुभव किया उस अनुभव के आधार पर जीने का एक मार्ग बताया था, न कि वैदिक संस्कृति का किसी प्रकार से अपमान किया। किंतु जो आगे लोग आए उन्होंने रास्ता बना लिया कि जो वैदिक संस्कृति है वो उसमें कमी है, उसमें इसलिए उसे अपनाने का कोई औचित्य नहीं है, और जो वैदिक है उसका उपहास होने लगा था। तब उस काल में दो विभूतियों ने जन्म लिया था, एक कुमारिल भट्ट और एक आदिशंकर। कुमारिल भट्ट के बारे में हम यहां बात करेंगे। कुमारिल भट्ट <clears throat> ने जब जन्म लिया था उस समय भी यही था कि बौद्ध धर्म का प्रसार तो बहुत था, प्रसार में कोई बुराई नहीं है, किंतु वैदिक संस्कृति पे आघात हो रहे थे और उसका कोई उत्तर समुचित नहीं दे रहा था। तब उस काल में चोल राज्य में आ, आ, हाँ चोल राज्य में एक चोल देश में एक जयमंगल नाम का ग्राम था, गांव। वहां पे यज्ञेश्वर नाम के एक ब्राह्मण कुल व्यक्ति के घर में यज्ञेश्वर, उनकी पत्नी का नाम था चंद्रकंठा, जिसका कंठ, जिसका गला चंद्र के समान हो, चंद्रकंठा उनकी पत्नी थी, यज्ञेश्वर वो व्यक्ति थे। उनकी एक संतान हुई जिसका नाम रखा गया कुमारिल भट्ट। अब क्योंकि वो वैदिक सनातनी थे तो उन्होंने गुरुकुल में, अच्छे गुरुकुल में शिक्षा दी, और शिक्षा के बाद यह गुरु दक्षिणा स्वरूप यही होता था कि आप सनातन का प्रचार प्रसार करेंगे, उस जीवन शैली को अपनाएंगे, लोगों के जो विषाद हैं उनको सनातनी पद्धति से दूर करेंगे। तो वो निकल पड़े गुरु आज्ञा के बाद, तो भारतवर्ष का भ्रमण करने लगे, और क्योंकि बौद्ध अधिक मात्रा में थे तो जहां तहां जाते, अगर उस विचार की बात करते तो उनको विरोध का सामना करना पड़ता था, और बल्कि कभी शास्त्रार्थ भी करते थे तो उसमें हार जाते थे। तो एक दिन कुमारिल भट्ट ने बैठकर चिंतन किया <clears throat> कि जो सनातन धर्म है उसमें जो मैं पढ़ा हूं उसके हिसाब से कोई कमी नहीं है, लेकिन ये जो बौद्ध विचारधारा है इससे हम क्यों पराजित हो जाते हैं? तो उन्होंने कारण सोचा कि हमें बौद्ध धर्म के क्या विचार हैं, उसके मूल सिद्धांत क्या हैं, मुझे उसकी अधिक जानकारी नहीं है, इसलिए सबसे पहले मुझे उसे सीखना पड़ेगा, तब मुझे पता लगेगा कि इन दोनों में कोई अंतर भी है या केवल एक सिक्के के दो पहलुओं की बात हो रही है। जैसे क्या होता है ना कि जिसकी साइड हेड है, एक अगर सिक्का देखें तो जो हेड है वो बोलता है सिक्के में हेड होता है, और जो जिसकी साइड टेल दिख रहा है वो कहता है सिक्के में टेल होता है, लेकिन होते दोनों हैं। तो उस प्रकार कहीं ऐसा तो नहीं है, इस प्रकार का विरोधाभास तो नहीं है कि बात एक ही है लेकिन उसके दो पक्षों को अलग-अलग दिशा में खड़े होकर देखा जा रहा है और वो उस कारण वो विरोधाभास उत्पन्न है। तो कुमारिल भट्ट ने अब अब वहां पे एक चीज और थी कि किसी भी बौद्ध गुरुकुल के अंदर किसी भी सनातनी को प्रवेश नहीं दिया जाता। तो अब वो कैसे सीखें? तो उन्होंने झूठ बोलकर एक गुरुकुल में प्रवेश लिया कि मैं सनातनी नहीं हूं और बौद्ध धर्म सीखना चाहता हूं, उसकी दीक्षा लेना चाहता हूं। तो वहां पे एक बताते हैं आचार्य श्री निकेतन के पास उन्होंने बौद्ध धर्म की शिक्षा ली। जो वहां शिक्षा समाप्त हो गई तो उन्होंने बौद्ध न्यायशास्त्र को सीखने के लिए आचार्य धर्म कीर्ति के पास शिक्षा ली। पहले उन्होंने बौद्ध धर्म की जो हम ये कहें कि बेसिक शिक्षा ली और उसके बाद आचार्य धर्म कीर्ति के पास बौद्ध न्यायशास्त्र को पढ़ा और समझा। अब हुआ क्या कि क्योंकि विचारधारा के अंदर वे बौद्ध धर्म क्या कह रहा है वो एक अलग चीज है, या बौद्ध न्यायशास्त्र क्या कह रहा है वो चीज है, लेकिन उसके अंदर वेदांग का विरोध दिखाते थे। अब एक सनातनी परिवार से पढ़े में पैदा हुए और गुरुकुल में पढ़े पढ़े व्यक्ति को ये बुरी लगती थी। तो एक बार कुछ आचार्य धर्म कीर्ति ने बहुत तीक्ष्ण बातें कही वे, वेदों के बारे में। तो <clears throat> Kumaril Bhatt की आंखों से आंसू आ गए। तो जो आसपास उसके विद्यार्थी बैठे थे बौद्ध, उन्हें लग गया कि ये निश्चित ही बौद्ध नहीं है, ये सनातनी है। तो उसका दुत्कार करने लगे और एक भवन की ये कहिए कि छत पे से उसे ढकेल दिया कुमारिल भट्ट को। तो जब वो गिर रहे थे जब कुमारिल भट्ट को उस ऊंचाई से गिराया गया तो कुमारिल भट्ट ये सोचने लगे, मैं पढ़ के बताता हूँ। उन्होंने कहा मन ही मन में, यदि श्रुति प्रमाण है तो मैं विषम स्थान पर भी गिरकर जीवित रहूँगा। मेरे जीवन का साधन वेदों की प्रामाणिकता ही है। यदि श्रुति प्रमाण है। और वो नीचे गिरे और उनकी आँख के पास चोट लगी। शंकर दिग्विजय ग्रंथ है जिसमें ये सब कुछ लिखा है और उस में लिखा गया है उनकी आँख फूट गई, एक आँख फूट गई। अब वो आँख नष्ट हो गई या वहाँ से रक्त निकलने लगा, ये स्पष्ट नहीं है, पर उनकी आँख के पास चोट आई। तब उनके मन में यह आया कि मैं इतने ऊपर से गिरा, फिर भी मैं बच गया। यह तो शास्त्र की प्रामाणिकता है, किंतु मैंने कहा यदि श्रुति प्रमाण है, मैंने जो यदि शब्द लगाया, यह जो संदेह व्यक्त किया, उसके दंड स्वरूप मेरी को यह चोट आई। अब क्या हुआ कि अब किसी व्यक्ति को, देखिए अब यहाँ पे थोड़ा समझना पड़ेगा, कुमारिल भट्ट ने बौद्ध धर्म का विरोध नहीं किया, जबकि सनातन का विरोध जो बौद्ध धर्मावलंबी थे वो कर रहे थे। उन्होंने उसमें एक साम्य समझने के लिए, उसकी बैकग्राउंड को, उसके मूल को समझने के लिए बौद्ध गुरुकुल में प्रवेश लिया, उसे समझने का प्रयास किया। यह सनातनी विचार है कि आप दूसरे के विचार को भी समझो। हमारे यहाँ चारवाक जैसे व्यक्ति को भी ऋषि कहा गया है, जो कि ये कहता है यावत जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत भस्मीभूतस्य देहस्य पुनर्जन्म कितः कुतः। हमारे शास्त्र कहते हैं पुनर्जन्म होता है, लेकिन चारवाक कहते हैं जब तक जियो सुख से जियो, उधार लेकर भी घी पियो। इस ज, ये मरने के बाद तो ये शरीर जल जाना है, पुनर्जन्म होना नहीं है, किसने पूछना है तूने मेरा घी लिया था कि नहीं। इसको भी ऋषि कहा है। तो उसी संस्कृति के पुत्र थे कुमारिल भट्ट, तो उन्होंने भी समझने का प्रयास किया, किंतु उनके साथ क्या हुआ कि उनको भवन की छत से नीचे गिरा दिया गया ताकि उनकी मृत्यु हो जाए। दैवयोग से वो बच गए, अपने विश्वास के कारण बच गए, जो भी था। अब उनके अंदर भी एक आवेग आ गया कि अब तो जो वैदिक संस्कृति है उसके संरक्षण के लिए, उसके पुनरुत्थान के लिए मुझे और तेजी से कार्य करना पड़ेगा, क्योंकि जो सामने वाला है वो हमारा पक्ष सुनने को, समझने को तो तैयार ही नहीं है।
अब यहाँ पे भी देखिए, उन्होंने किसी प्रकार से उन्हें प्रताड़ित नहीं किया, अपमानित नहीं किया। क्या किया कि अपने मार्ग पे तेजी से चलने का निर्णय किया। दूसरे की लाइन छोटी करनी है तो उसे मिटाने की आवश्यकता नहीं है, आप अपनी लाइन को लंबा कीजिए। तो अब हुआ क्या कि वो और वेग से लग गए और जहां जहां जाते कहीं परास्त भी होते, कहीं परास्त करते भी थे तो शास्त्रार्थ में लोगों को जो तो हुआ ऐसे करते करते वो एक नगर में पहुंचे, एक राज्य में जिसका नाम था चंपा नगरी। उस चंपा नगरी के राजा का नाम था सुधन्वा। वो राजा बौद्ध थे, लेकिन उनकी जो पत्नी थी वो वैदिक विचारधारा की थी और वो चिंतित रहती थी कि जिस प्रकार से वेद, वेद का या सनातन का अपमान हो रहा है, वो बचेगा भी कि नहीं सनातन। तो वो एक, वो इतनी चिंतित होती थी कि एक दिन जब वो आचार्य कुमारिल भट्ट उनके भवन के पास से गुजर रहे थे तो एक आवाज आई। आवाज थी, किम करोमि क्व गच्छामि को वेदानुद्धरिष्यति। क्या करूं, कहां जाऊं, वेदों का उद्धार कौन करेगा। यह स्त्री के रुदन की आवाज थी। तो ये सुनाई दी कुमारिल भट्ट को। तो कुमारिल भट्ट ने बहुत ऊंचे स्वर में बोला, मां विषिद वरारोहे भट्टाचार्यो अस्मि भूतले। मां विषिद वरारोहे, आप विषाद न करें, आप दुखी न हो, आप मत रोएं। भट्टाचार्यो अस्मि भूतले, मैं आचार्य भट्ट इस भूमि पर अभी हूं, जीवित हूं, अर्थात मैं उस संस्कृति का उद्धार करूंगा। ऐसा उन्होंने जब वो बोला तो वो आवाज रानी के कानों में पहुंची। उन्होंने अपनी दासी को भेजकर बुलाया कि ये कौन व्यक्ति है। वो अंदर गए, उन्होंने अपना परिचय दिया। रानी ने भी बताया कि मैं भी वेद वेदांग को मानने वाली हूं, किंतु जिस प्रकार से उसका विरोध हो रहा है वह सम्मत नहीं है। आप विचार करिए, शास्त्रार्थ करे कोई तो अब समझ में आता है, लेकिन केवल ये कहना, उपहास उड़ाना कि ये गलत है, ये तर्कसंगत नहीं है। तो क्या करें? तो उन्होंने भी अपने शंकाएं रखी कुमारिल भट्ट ने कि मैं ऐसा ऐसा करता हूं तो मुझे ये ये कहा जाता है। तो रानी थी वो, क्योंकि वो भी वैदिक संस्कृति की थी, वो बहुत विदुषी थी और बौद्ध धर्म को मानने वाले राजा से ब्याही हुई थी। तो उसने बताया कि इस चीज की शंका का यह निर्मूलन है, इस चीज की शंका का यह निर्मूलन। तो कुछ प्रश्नों का उन्होंने उत्तर दिया।
अब रानी को लगा कि इससे राजा से परिचय कराया जाए। तो राजा सुधन्वा से उन्होंने उन, बताया कि एक ऐसा ऐसा व्यक्ति है और ये वह उसे बौद्ध धर्म के बारे में भी मालूम है और सनातन के बारे में भी मालूम है। राजा ने कहा कि मेरी कुछ शंकाएँ हैं, मैं उस, उससे पूछूँगा। जब उन्होंने पूछा तो कुमारिल भट्ट ने अपने ज्ञान से, अपने गुरुकुल के ज्ञान से और रानी के बताए हुए निर्देशों से उनकी विचारों को समझाते हुए जो उत्तर दिए उससे राजा प्रसन्न हुआ। तब उन्होंने राजा को कन्विंस किया कुमारिल भट्ट ने कि आप एक शास्त्रार्थ करवाइए बौद्ध और सनातनियों के बीच में, मैं सनातन पक्ष से उनके प्रश्नों का उत्तर दूँगा। अब देखिए, यहाँ पे समझने की आवश्यकता यह है कि हमारी संस्कृति में महात्मा बुद्ध को भी बुद्धावतार माना गया है, तो क्या वो वेदांत के विरोधी हो सकते हैं? ऐसा नहीं है। समझ का अंतर होता है। एक परिवार में भी जो पिता होता है उसकी सोच का शत प्रतिशत संतान नहीं होती, रेप्लिका नहीं होता, उसमें भी अंतर होता है। और एक ही एक ही माता पिता की अगर चार संतानें हैं तो चारों की योग्यता में भी अंतर होता है। तो इस कारण, इसी प्रकार महात्मा बुद्ध ने क्या सोचा है और आगे समझने वाले ने कितना समझा और उसको कितना आगे समझाया, गड्ढम गड्ढ यहाँ पे हुआ है। तब जब वो शास्त्रार्थ के लिए निर्णय कर लिया गया, एक दिन निश्चित कर लिया गया, राजा ये चंपा नगरी में राजा सुधन्वा ने एक शास्त्रार्थ आयोजित किया गया है और वहाँ पे एक आचार्य कुमारिल भट्ट हैं जो वेदांग की ओर से बोलेंगे और बौद्ध धर्माचार्यों को आमंत्रित किया जाता है, वो अपने विचार वहाँ रखेंगे। तब वो दिन आ गया, राजा एक मंच पे बैठे थे। पहले जो वो थे कुमारिल भट्ट, जब उन्होंने उस प्रांगण में प्रवेश किया तो राजा ने उतरकर स्वयं उनका स्वागत किया और उनको आसन दिया कि आप बैठिए, जो भी निश्चित किया गया था। और इधर से जो धर्माचार्य थे उसमें जो जिनसे उन्होंने न्याय शास्त्र सीखा था, शंकराचार्य ये कुमारिल भट्ट ने, उनको बुलाया गया, धर्म कीर्ति जी को। तब धर्म कीर्ति जी ने प्रश्न किया, प्रश्न नहीं किया, आक्षेप किया। उन्होंने कहा कि वेद प्रामाणिक नहीं है।
और जो मुझे जानकारी है उसके हिसाब से उन्होंने पाँच उसके उदाहरण दिए कि वेद गलत हैं। पहला था कि वेद के मंत्रों में अर्थ बोध नहीं है। अर्थबोध अर्थात कुछ भी जोड़ दिया है जिसे आज हम सामान्य शब्दों में कहते हैं कि तुकबंदी की गई है। तो उनका यह कहना था कि वेद तो केवल तुकबंदी है जो लिखा गया है, उसमें शब्दों का कोई अर्थ नहीं है। उसमें उन्होंने एक उदाहरण दिया, ऋग्वेद का एक मंत्र है जिसके अंदर शब्द आते हैं जरभरी तुरफरी। अब ये जरभरी तुरफरी क्या है ये नहीं मालूम, ये यूँ ही जोड़ दिया गया है तुकबंदी करके। तो आ, उसका उत्तर आचार्य शंकर ने दिया कि वेद में जब आप व्याकरण और निरुक्त पढ़ेंगे तब आपको अर्थ समझ में आएगा। जैसे क्या होता है कि हम एक कार खरीदते हैं या एक मोटर बाइक खरीदते हैं तो उसमें क्या है, एक चेसी है, एक इंजन है। इंजन में भी कई हिस्से हैं, हर हिस्से का अपना एक गुणधर्म है, अपना एक कार्य है। जब वो मात्र उनको एक जगह इकट्ठा करके बाँध देने से वो गाड़ी नहीं चलेगी, मात्र एक जगह बाँध देने से उनको गाड़ी नहीं चलेगी। हमें कौन सा कंपोनेंट कहाँ पे लगाना है यह निश्चित करना आवश्यक है। हम इंजन को सीट के ऊपर नहीं लगा सकते, उसको सीट के नीचे ही रखना पड़ेगा। इंजन जहाँ लगा रहेगा वहाँ पे जो ताना बाना है वो बहुत मजबूत चाहिए, क्योंकि इंजन बहुत भारी होता है। तो इसलिए जो आ, ये आ, विन्यास है आ, उसके ताने बाने का, यह अत्यंत महत्वपूर्ण है, तभी वो गाड़ी बनेगी और चलेगी। इसी प्रकार जो वेद हैं उसके भी छह अंग हैं। वेदों को समझना होगा तो वो छह के छह अंगों को जानना होगा, और वे अंग हैं शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। तो जो आचार्य कुमारिल भट्ट ने उत्तर दिया इस प्रश्न का कि वेदों में तुकबंदी है, तो वो उत्तर उन्होंने यह दिया कि व्याकरण और निरुक्त यदि आप पढ़ेंगे तो आपको इनका अर्थ समझ में आएगा। अब निरुक्त क्या है? निरुक्त क्या होता है? व्याकरण तो देखिए सबको पता है, ग्रामर, चाहे वो अंग्रेजी की है, चाहे हिंदी की है, चाहे संस्कृत भाषा की है, इतनी सामान्य समझ हमें है कि is, am, are, was, were, किसके साथ कौन सा टेंस, कब क्या, ये सब समझ में आता है। तो इसलिए व्याकरण को तो समझाने की आवश्यकता नहीं है। निरुक्त क्या है? निरुक्त में दो चीजें होती है, कथन और व्युत्पत्ति। व्युत्पत्ति अर्थात कहां से यह शब्द जन्म ले रहा है, क्या कहना चाह रहे हैं कथन, और व्युत्पत्ति उसके लिए आप कौन सी धातु का प्रयोग कर रहे हैं। धातु ये एक शब्दावली होती है व्याकरण की दृष्टि से, इसके अंदर, संस्कृत के अंदर धातु और गर्दान, ये दो चीजें होती हैं जिसमें हम कर्ता, कर्म, करण, ये जो हिंदी व्याकरण पढ़ते हैं उसी तरह उसके अंदर भी होता है। फिर एक वचन, बहुवचन, और फिर उसके अंदर एक प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, इसके आधार पर एक एक स्थिति के लिए एक एक शब्द बना हुआ है। संस्कृत में भाषा में इतना अधिक विस्तार है। तो जब हम निरुक्त, जैसे क्या है, मान लीजिए मैं बोल रहा हूं अचल, ये शब्द मान लीजिए मैंने बोला अचल, तो अचल में अ है, च नहीं, च के नीचे हलंत है, आधा च है और उसमें फिर ह है, तब जाके अ च बना। और ल के अंदर भी ल आधा है और उसमें अ जुड़ा तो वो अचल बना। ये निरुक्त सिखाता है, इससे भी अधिक थोड़ा। तो वो खैर निरुक्त वाला जो विषय है, हम ये वेदांग के जो छह खंड हैं उसका एक अलग कभी किसी दिन विचार करेंगे। तो कहने का अर्थ यह है कि जो आचार्य कुमारिल भट्ट ने उत्तर दिया आचार्य धर्म कीर्ति के प्रश्न का कि वेदों में तुकबंदी है, उन्होंने कहा कि व्याकरण और निरुक्त पढ़े बिना वेद को समझना दुष्कर है। हम तो पहली बात तो पढ़ते ही नहीं है, पढ़ने का भी प्रयास करेंगे तो हम जो हमारे सामने आया उसको पढ़ना शुरू करते हैं, फिर कहते हैं कि इसका अर्थ ये है, उसका अर्थ ये है, उसका ये अर्थ ये है। अर्थ का अनर्थ आज के समय में एक व्यक्ति ने किया है। देवदत्त पटनायक नाम का एक व्यक्ति है जो हिंदी हमारे वैदिक संस्कृति के ग्रंथों का अनुवाद करता है। उसने इतना सत्यानाश किया हुआ है शब्दों के अर्थों का, इतना सत्यानाश किया हुआ है कि असुरों को अच्छा बता दिया है अर्थ के अंदर, और दुनिया खैर पागल है देवदत्त पटनायक के उसको पढ़ने के लिए। मैं स्पष्ट रूप से बोल रहा हूँ, एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे खड़ा होकर बोल रहा हूँ कि देवदत्त पटनायक का साहित्य मत पढ़िएगा, उसने अर्थ का अनर्थ किया हुआ है। हाँ, यदि आपको जानना है कि उसने अर्थ का अनर्थ क्या किया हुआ है और आपको भाषा का ज्ञान है, तभी उसे पढ़िएगा। देवदत्त पटनायक इतना खतरनाक साहित्य लिखने वाला व्यक्ति है। यही है कि यदि आपको व्याकरण और निरुक्त का ज्ञान नहीं है तो आप अर्थ का अनर्थ करेंगे। और यही उस समय भी हुआ था जिसका आक्षेप आचार्य धर्म कीर्ति ने वेदों पे किया था, वैदिक संस्कृति पे किया था। दूसरा है, <clears throat> वेदों में जो लिखा है उस वो संदिग्ध है, कंफ्यूजन पैदा करता है। कैसे? कहा है कि वह ऊपर भी है, एक श्लोक है उसका उदाहरण देते हुए बोलते हैं कि इसमें यह कहा गया वह ऊपर भी है और नीचे भी है, तो जो ऊपर है वो नीचे कैसे हो सकता है? इसे समझने के लिए कोई बहुत बड़ा वो नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी हम मानते हैं भगवान ऊपर है, आसमान में है, या ऊपर एक लोक है जहाँ पे ईश्वर निवास करता है, ये हर धर्म मानता है। लेकिन हर धर्म के पूजा स्थान हैं। ईसाइयों के चर्च हैं, हिंदुओं के मंदिर हैं, मुसलमानों के मस्जिदें हैं, जो यहूदी हैं उनके अग्नि मंदिर हैं, और हर इस स्थान पे हम मानते हैं कि ईश तत्व विराजमान है। तो जो ऊपर है वह नीचे है कि नहीं? स्पष्ट हुआ। तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। हमारे यहाँ वो ये अपना माइक ऑफ कर लें, तो ये कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो ऐसे ही उन्होंने भी ये समझाया आचार्य कुमारिल भट्ट ने। तीसरा जो आक्षेप था कि विपरीत अर्थ वाली चीजें हैं, कुछ भी बोल दिया है वेदों में। तो उदाहरण के लिए कहा गया है कि पत्थर से प्रार्थना करते हैं कि हमारी बात सुनो। यही आक्षेप मूर्ति पूजा पे भी आता है। कहते हैं पत्थर से प्रार्थना है कि हमारी बात सुनो। तो इसके समझने के लिए भी आज के समय में कुछ कठिन नहीं है। मोबाइल है, पत्थर ही है, लेकिन यह पत्थर किस चीज का बना हुआ है? इसके अंदर अलग अलग गुणों की चीजों को जोड़ा गया है, जिसके कारण जो हम बोल रहे हैं वो तरंग रूप में है। मैं आपसे बात कर पा रहा हूँ, आप मुझे देख पा रहे हैं, वो भी तो एक पत्थर के माध्यम से तो है, एक सॉलिड चीज के कारण ही तो है। वो सॉलिड चीज मेरी बात को किसी फॉर्म में कन्वर्ट कर रही है। आपके पास भी एक सॉलिड चीज है, वो उसको रिसीव कर रही है और बात हो जा रही है। मैं जो बोल रहा हूँ आप सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं।
तो ये जो कहा कि पत्थरों से सुनने की प्रार्थना है, यह गलत है, क्यों? इसका उत्तर आचार्य कुमारिल भट्ट ने दिया कि अचेतन में चेतन का निवास होता है। ये अचेतन है, इसके अंदर चेतन का निवास है। इसी कारण रेडियो, टीवी, मोबाइल सब चल रहे हैं। हम एक सैटेलाइट ऊपर लॉन्च कर देते हैं, हम सैटेलाइट लॉन्च कर देते हैं, उससे हमें क्या सहायता मिलती है? तो आ, वो भी तो यही कर रहा है कि वो एक अचेतन है, लेकिन उसके अंदर कुछ चेतन गुण है जिसके कारण ये सब कुछ संभव हो पा रहा है। यही उत्तर आचार्य कुमारिल भट्ट ने आचार्य धर्मकीर्ति को दिया। फिर कहा गया कि रुद्र सूक्त में कहा गया है, यजुर्वेद का है एक सूक्त, रुद्र सूक्त, भगवान शंकर की प्रार्थना है वो, कि एक श्लोक में कहा जाता है कि रुद्र एक है और एक में कहा जाता है रुद्र सहस्र हैं, हजारों हैं। तो भाई ये तो है। हालाँकि आजकल ये कहा जाता है कि हम बहु भगवानवादी हैं, बाकी सब धर्म कहते हैं हम एक भगवानवादी हैं, ये केवल एक ही ईश्वर है, जबकि यह उद्घोष वेदों का ही है, एको ब्रह्म द्वितीयो नास्ति न भूतो न भविष्यसि। ब्रह्म एक ही है, सर्वोच्च शक्ति एक ही है, न कभी कोई दूसरी हुई न होगी। पर फिर भी आक्षेप हम पे लगा दिया जाता है सनातनियों पर कि ये तो कई सारे भगवान को है। भाई कई सारे भगवान उसकी मैनिफेस्टेशन है। जैसा कि अभी मैंने एक उदाहरण दिया कि जो मंदिर हैं या मस्जिद हैं, जो गुरुद्वारे हैं, गिरजाघर हैं, वो क्या है? हर जगह तो हम मानते हैं कि यहाँ पे भगवान बैठा हुआ है, तो वो एक भी है और हजार भी है। हमारे बारह ज्योतिर्लिंग हैं, तो क्या महादेव बारह हैं? लेकिन बारह शक्तियों के रूप में वो वहाँ पे विराजमान तो हैं। तो यह उसका भी उत्तर दिया। और फिर एक जो अंतिम था कि ये तो जो आम लोगों की भाषा में जो कुछ लोग कह देते हैं उसको जोड़ा है। देखिए, ज्ञान को जोड़ने के लिए अगर किसी व्यक्ति ने भी ज्ञान की बात की है तो वह सुनने योग्य है, सुननी चाहिए, और उसके बाद उसका अगर वो विस्तार करने योग्य है तो विस्तार भी किया जाना चाहिए। इसलिए वेदों में हमें कुछ कहानियाँ भी मिलेंगी। अगर किसी के जीवन से हम कुछ सीख सकते हैं तो उदाहरण देने ही चाहिए। वेदों में कुछ कहानियाँ हैं तो उन्होंने ये कहा कि ये तो जो आम जनजीवन में जो हो रहा है वो लिख दिया। यदि उससे किसी के जीवन का विकास होता है, किसी को मार्गदर्शन मिलता है, तो उसमें बुरा क्या है?
तो यह था ये पाँच मुख्य आक्षेप बताए गए। उसके बाद औरों को भी कुछ प्रश्न रहे होंगे तो जो आचार्य कुमारिल भट्ट ने सबका उत्तर दिया। तो वो जो शास्त्रार्थ था वह तो वो जीत गए, लेकिन अब एक दुविधा थी। राजा जो अब तक उन बौद्ध गुरुओं का सम्मान करते आए थे, उन्हें कैसे कह दें कि आप परास्त हो गए? क्या हुआ क्या नहीं, हम उस विचार में नहीं जाते, लेकिन उन्होंने ये कह दिया कि जो पर्वत की अट्टालिका पर जाकर वहाँ से कूद जाएगा और जीवित बचेगा वह विजयी माना जाएगा। अब उसके पीछे क्या सोच थी हम उसके बारे में नहीं जाते। तो जब ये शर्त रखी गई तो केवल और केवल कुमारिल भट्ट तैयार हुए। ठीक है, मैं कूदता हूँ। उसके बाद वो वहाँ से कूदे। तब उन्होंने बोला, यदि वेद प्रमाण है, पहली बार जब भवन से गिराया गया था तो तब श्रुति प्रमाण बोला था, इस बार बोल रहे हैं यदि वेद प्रमाण है तो मेरे को किसी प्रकार की क्षति न हो, और नहीं हुई। जब नहीं हुई तब उन्हें विजयी घोषित किया गया। जो बौद्ध धर्माचार्य थे वो शास्त्रार्थ में परास्त माने गए, और राजा सुधन्वा ने कुमारिल भट्ट को अपना गुरु मान लिया, उनका शिष्यत्व शिष्यत्व ग्रहण कर लिया। अब उसके बाद आचार्य कुमारिल भट्ट दे, पूरे देशाटन करते रहे, अपना वो करते रहे, वैदिक जो विचारधारा है उसको पुनर्स्थापित करने के लिए लोगों को जगाते समझाते रहे। तब क्या हुआ कि एक, लेकिन उनके मन में दो चीजें थी जो उनको हमेशा परेशान करती थी निरंतर। वो ये कि चाहे गुरु किसी व्यक्ति से आप एक बात भी सीखो वह गुरु होता है, और मैंने तो आचार्य धर्म कीर्ति से न्याय शास्त्र सीखा है और उन्हीं को मैंने शास्त्रार्थ में पराजित कर दिया है, यह तो गुरु का अपमान कर बैठा हूँ मैं। सनातनी सोच देखिए, क्योंकि हमारे यहाँ पश्चाताप का विधान है। उन्हें यह हमेशा चुभता था कि मैंने जिससे न्याय शास्त्र सीखा उसी को मैंने पराजित कर दिया, यह मैंने ठीक नहीं किया, यह उन्हें अंदर से चुभता था। दूसरा कि मैंने लोगों को उत्तर देने के लिए जिस प्रकार से प्रमाण रखे उससे मैंने ईश्वर का निराकरण कर दिया। अब ईश्वर का निराकरण ये समझने के लिए अपने आप में एक बहुत बड़ा विषय है। निराकरण मतलब ईश्वर को हटा दिया।
कर क्या रहे थे वो? वेद संस्कृति को पुनर्स्थापित कर रहे थे। वेद ईश्वर के अस्तित्व को मानते हैं, तो ईश्वर का निराकरण कैसे कर दिया? वो ऐसे जैसे कि आज का छद्म बाबावाद भी है। बाबा जी ये चमत्कार कर देते हैं। उन्होंने कहा कि जैसे, मतलब हम उदाहरण के लिए समझने के लिए, कि जब उन्होंने वो गिरने लगे था कि यदि वेद प्रमाण है तो मुझे कुछ नहीं होगा, <clears throat> नहीं हुआ वो एक अलग चीज है, पर क्या लगा कि भाई इस तू भगवान से बड़ा हो गया या तू भगवान हो गया, तू ऐसी क्या चीज है? यह अपराध बोध था उनके अंदर। आज के बाबा में नहीं होता वो अपराध बोध। वो कहते देखो मैंने कर दिया, मेरे को भगवान की स्पेशल वो है। तो ये दो चीजें उन्होंने तंग करती थी। तो उन्होंने क्या किया, अपने कुछ शिष्य तैयार किए और उसके बाद ये बोला कि मैं पश्चाताप स्वरूप त्रिशाग्नि में जलना चाहता हूं। त्रिशाग्नि कौन सी होती है? चावल के छिलके की जो भूसी होती है, धान की, धान की जो भूसी होती है, उस भूसी में आग लगी कभी आप लोगों ने देखी है? वो धीरे धीरे सुलगती है, वो एक साथ बहुत तेज लपट में बहुत देर तक नहीं चलती, धीरे धीरे सुलगती रहती है, सुलगती रहती है, सुलगती रहती है, और वो बहुत तेज होती है। उसका ताप जो होता है वो बहुत तेज होता है। तो क्या हुआ कि ये निश्चय उन्होंने उसके लिए प्रयाग को, जिसे आज अभी हम कुछ समय पहले तक इलाहाबाद मान, मानते हैं, जानते थे, वहां पर संगम के तट पर वो स्थान निर्धारित किया गया कि यहाँ पे आचार्य कुमारिल भट्ट त्रिशाग्नि में अपना प्राण त्यागेंगे पश्चाताप स्वरूप कि मैंने गुरु का भी अपमान किया है और ईश्वर का भी अपमान किया। तो उनके वो अब वो दिन तय हो गया, सामान वहां पे भूसे का ढेर, बहुत बड़ा ढेर बना दिया गया, उस पे आचार्य बैठ गए। वहां पे उनके चार शिष्य, मंडन मिश्र, मंडन मिश्र, भवभूति प्रभाकर और पार्थ सारथी और उनके पुत्र जय मिश्र। अब जितने भी मिश्र हैं, जितने भी प्रभाकर सरनेम वाले हैं और जितने भी पार्थ सारथी नाम वाले हैं, इन्हें इस बात का स्वाभिमान होना चाहिए कि ये आचार्य कुमारिल भट्ट के गुरुकुल परंपरा से निकली हुई संस्कृति के वाहकों की संतानें हैं।
खैर, तो ये चार मुख्य शिष्य थे और बाकी अन्य शिष्य भी थे और उनके प्रशंसक अनुयायी भी थे, वो सब वहाँ देख रहे हैं। उस समय वहाँ पर आचार्य शंकर, जिन्हें हम शंकराचार्य कहते हैं, आदि शंकराचार्य, आचार्य शंकर भी पहुँचे। और वहाँ पर जब उन्होंने देखा कि वो आग लग चुकी है और उसमें वो धीरे धीरे सुलग रही है और वो उनमें उनका शरीर तप रहा है, लेकिन मुखमंडल पर तेज पूरा बना हुआ है। उन्होंने जब मंडन मिश्र ने, मंडन मिश्र ने जब क्षमा कीजिएगा, कुमारिल भट्ट ने, आचार्य कुमारिल भट्ट ने जब देखा कि शंकराचार्य अपने शिष्यों सहित वहाँ हैं, <clears throat> तो उन्होंने उन्हें प्रणाम किया और अपने शिष्यों को कहा कि उनका चरण स्पर्श कीजिए। तो उन्होंने चरण स्पर्श किया और फिर आचार्य कुमारिल भट्ट आचार्य शंकर की ओर देखकर बोले, हे योगिंद्र, उनको योगिंद्र कहा है आचार्य शंकर को आचार्य कुमारिल भट्ट ने, हे योगिंद्र, आपके लिखे हुए भाष्य पर, आचार्य शंकर ने भाष्य लिखा है जिसे शंकर भाष्य कहा जाता है, उस पर मैं वृत्ति बनाना चाहता था। आज के मतलब समझने के लिए सरल शब्दों में कहा जाए तो मैं एक डॉक्यूमेंट्री बनाना चाह रहा था आपके भाष्य पर, आपकी विचारधारा का जो संकलन है उस पर, किंतु मेरे पास अब वो समय नहीं है कि मैं वो बना सकूँ। तो और अब से जो संस्कृति का कार्य है वो अब आपके जिम्मे है। तब तो आचार्य शंकर ने कहा कि आप ऐसा कर क्यों रहे हैं, इसकी आवश्यकता क्या है? तब उन्होंने बोला कि एक तो मैंने गुरु का अपमान किया, दूसरा मैंने ईश्वर का निराकरण कर दिया है अनजाने में, ये अपराध है, इसलिए मैं उस के लिए पश्चाताप स्वरूप ये जल रहा हूँ। तो उन्होंने तब आचार्य शंकर आचार्य कुमारिल भट्ट को कहते हैं कि आपने जो बीच में अनावश्यक रूढ़ी आ गई थी या जो बीच में एक रोड़ा आ गया था, जो कि यह समझने में आपको दिक्कत दे रहा था कि कुछ लोगों को कि वेदांग वास्तव में क्या कह रहा है, उनको समझने में दिक्कत हो रही थी, उस समझ, उस दिक्कत को तो आपने दूर किया है। आपका हेतु, आपका पर्पस तो गलत नहीं था, आपका इंटेंट गलत नहीं था, इसलिए आप सही हैं। दूसरा, ईश्वर का निराकरण जो लोगों को समझाने के लिए आपको अपने ऊपर कष्ट लेकर करना पड़ा, वह अपराध नहीं है। आपने तो अपने आप को दांव पे लगाकर लोगों को समझाने का प्रयास किया था।
इसलिए यह भी अपराध नहीं है। इसलिए हे कुमारिल भट्ट, यदि आप आज्ञा दें तो मैं मंत्र योग से जल छिड़क कर, क्योंकि वो संगम का जल था, मां गंगा, यमुना, सरस्वती तीनों का, मैं जल छिड़क कर आपको पुनः प्राण प्रदान कर सकता हूं। सिद्धि देखिए आचार्य शंकर की। और उनको भी ये लग रहा था कि संस्कृति का इतना बड़ा पुत्र जो आज तक अकेले इतना झंझावात झेलता आया है, इसका जाना ठीक नहीं है। इसलिए अपना उन्होंने जो कुछ भी योग जोड़ा था साधना से, वह सब उनको पुनः प्राण देने के लिए वो अर्पित करने को तैयार थे आचार्य शंकर, शंकराचार्य। किंतु कुमारिल भट्ट ने कहा कि नहीं, अब मुझे जाना ही है, लेकिन संस्कृति का जिम्मा आपका है। तब आचार्य शंकर ने भी उन्हें प्रणाम किया और आचार्य कुमारिल भट्ट तिल तिल जल के अपनी देह छोड़ गए। हमें थोड़ी सी एक माचिस की तीली भी लग जाती है तो फफोले पड़ जाते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, इंजेक्शन भी लगवाएंगे, एंटीबायोटिक भी खाएंगे और उसकी पट्टी भी करवाते हैं। लेकिन एक व्यक्ति जिसने संस्कृति पर आए हुए अनावश्यक और गलत आक्षेपों को दूर करने के लिए अपना सब कुछ छोड़ दिया, अपने प्राण तक त्याग दिए, उन प्रयासों को बल देने का कार्य, उन प्रयासों को बल किसने दिया या और मूर्त रूप किसने दिया? आचार्य शंकर ने। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं, जैसे आजकल वो होता है ना कि रेसर बाइक होती है तो उसमें जब स्पीड देनी होती है तो नाइट्रोजन या नाइट्रस का कुछ वो होता है, वो ऐड कर देते हैं तो वो स्पीड एकदम तेज ले लेती है। तो वो कार्य आचार्य, तो शंकराचार्य ने जब आगे कार्य को बढ़ाया तो उसके पीछे जो एक महत्वपूर्ण शक्ति थी वह आचार्य कुमारी <coughs> आचार्य कुमारिल भट्ट का किया हुआ बलिदान था। इसलिए आचार्य शंकर और आचार्य कुमारिल भट्ट ये प्रातः स्मरणीय चरित्र हैं। हम अपनी किसी पूजा पाठ में हम कभी गुरु को प्रणाम करते हैं तो गुरु को तो प्रणाम कर देते हैं, जो भी हमारे गुरु हैं, लेकिन कभी हम शंकराचार्य को प्रणाम नहीं करते, हम कुमारिल भट्ट को प्रणाम नहीं करते, क्योंकि नाम ही नहीं मालूम है, उनका किया हुआ प्रयास ही नहीं मालूम है। और यही कारण था कि मैंने ये प्रयास किया कि यह आप सबके सामने जो भी मुझे ज्ञात है वो आप सभी के समक्ष रखूं। मुझे इतना ही कहना है, आपका कोई प्रश्न हो तो बताइए।
नमस्ते गुरुजी।
नमस्कार।
गुरुजी बहुत अच्छा लगा आपसे ये सुन के, पता ही नहीं था इन चीजों का।
यही विडंबना है हमारी,
धन्यवाद गुरुजी।
ये विडंबना है। ये मतलब हमारे तो उसमें ही रहा ही नहीं ना, जीवन में नहीं रहा। गुरुकुल परंपरा तोड़ दी गई। गुरुकुल परंपरा टूटने से क्या हुआ, जहां ये चरित्र बताए जाते थे, उनकी शिक्षाओं को बताया जाता था, उनके प्रयासों को बताया जाता था, वो खत्म हो गया। हम जो सीखते हैं वो उनसे सीखते हैं जो टीवी पे सीरियल आते हैं, और वो किस लिए, वो सबसे पहले डिस्क्लेमर देते हैं, यह मनोरंजन के लिए है। मतलब हमारा इतिहास तो केवल कॉमेडी रह गया है, वो किसी प्रकार की भी सत्यता का दावा नहीं करते, और फिर उसको थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए उसके अंदर पता नहीं क्या क्या डाल देंगे। खैर वो आ, अब धीरे धीरे मतलब ऐसे ही कुछ मैं लाता रहूंगा।
वैसे गुरुजी जैसे ये बौद्ध वाला बताया था, बौद्ध का जो इनका वो मेन था, उसने तो ये बोला था ना कि मैं सब कुछ खा लेता हूँ, मांस खाने के लिए तो उसने प्रेरित करा था ना इस चीज के लिए।
जी। दरअसल क्या है कि चीजें बहुत हैं, मतलब मैंने बताया ना कि प्रश्न बहुत हैं, मैंने सिर्फ वहां तक अपने आप को केंद्रित रखा जहां पे वो वेदों के ऊपर था। दरअसल क्या है, एक चीज मैं आपको बताता हूं, बौद्ध धर्म के अंदर जब भगवान महावीर महात्मा बुद्ध अहिंसा की बात करते हैं तो बौद्ध धर्म में गोमांस खाने की परंपरा इजाजत कौन दे रहा है? ये विकृति है, ये बौद्ध धर्म का मूल रूप नहीं है। यही चीजें हैं तो दिक्कत आती है कि हम बुद्धावतार मानते हैं तो क्या बुद्ध वेदों के विरोधी थे? उनके उसमें तो कभी भी वेद का विरोध नहीं था। हाँ, जीवन शैली में आपको कब क्या करना चाहिए, किस तरीके से करना चाहिए, वो अवश्य कहा है, लेकिन वो मांसाहार के लिए कभी स्वीकार स्वीकृति देंगे ऐसा है? ऐसा नहीं है। दरअसल क्या है, अगर आप देखें तो बौद्ध धर्म के नाम पर तंत्र ने बहुत भयंकर रूप ले लिया। तंत्र ने नेगेटिव साइड ऑफ प्रेयर्स, जो काला इलम वगैरह आजकल भी चलता है, उस प्रकार ही बौद्ध जो ये जितने भी संस्थान थे, जो वहां पर नकारात्मक शिक्षण को, अभी आप देखिए कई बार आप फिल्में देखते होंगे जो चाइनीज या जापानीज, जहां पे बौद्ध धर्म के हिसाब से प्रेयर करते हैं और वो मार्शल आर्ट सीखते हैं।
वो बहुत बढ़िया बढ़िया कार्य करके दिखाते हैं शरीर से भी और मन के स्तर पर भी। तो बौद्ध धर्म उ, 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 आपकी जो ऊर्जाएँ हैं उनको केंद्रित करने की शिक्षा देता था अलग अलग रूप से। लेकिन अब उस शिक्षा का दुरुपयोग अगर यदि करना शुरू कर दिया तो उसमें महात्मा बुद्ध का तो कोई अपराध नहीं है। हुआ यह है, हमें अपने बारे में नहीं मालूम, इसी प्रकार उनको भी उनका अपने बारे में नहीं मालूम। विकृति तो हर जगह है, विकृति हर जगह है।
ठीक है गुरुजी।
तो और कोई प्रश्न है तो नहीं तो फिर आज्ञा लूँ मैं।
Hello
ji ji.
Vivek, this is excellent way you have produced uh, the system in our shastras. क्या क्या कैसे कैसे हैं। फेयरली टेलिंग यू, बौद्ध धर्म और जैन धर्म की काफी एसिमिलेशंस हैं
जी।
और uh, बौद्ध धर्म ज्यादा पुराना नहीं है, बट हमारा जैन धर्म जो है वो बहुत ही पुराना है, विस्तृत है।
जी। जी।
और जो हमारा हिंदू शास्त्र है वो भी नो डाउट पुराना है कि उसमें जैसे सिस्टम आता है कि भगवान कृष्ण जो हैं वो पाँच साढ़े पाँच हजार साल पहले हुए थे और भगवान राम को भी वो इसी हिसाब से थोड़ा सा पीरियड आगे ज्यादा बताते हैं।
जी जी। जी।
बट हमारे जैन शास्त्रों में लाखों साल पहले भगवान राम हुए थे और with factuals they prove the system.
जी।
बाकी किसी टाइम फिर बैठेंगे करेंगे बात, ठीक है?
बिल्कुल। जी ji ji.
Thank you, thank you, thank you very much, pleasure hearing you.
और किसी का कोई प्रश्न या सभा समाप्त की जाए? रविवार है, सबको कार्य होगा।
जी राम राम सर।
राम राम जी। शास्त्री जी राम राम।
जय श्री राम जी।
जय श्री राम।
जय श्री राम जी, जय श्री राम।
विपिन सिंह जी, आपसे पहली बार परिचय हो रहा है, थोड़ा अपने बारे में बताएँगे? शायद नहीं है उपलब्ध। चलिए ठीक है, आप सभी को बहुत
बहुत बढ़िया रहा भैया और अच्छा लगा आज नया कुछ सीखने के लिए मिला। Thank you very much.
Thank you. नमस्कार सभी को।